नमस्कार मैं मॉनिका साहु एकलाव आयसकेट भी में आपका स्वागत करती हूं आज हम बालोजी में पढ़ेंगे नूट्रीशन पोशन के बारे में तो हम सबसे पहले देखते हैं कि पोशन क्या होता है नूट्रीशन क्या होता है कोई भी फूड मटेरियल जब हम ग्रहन करते हैं तो उससे क्या होता है हमको अनर्जी मिलती है और उस उर्जा से हमारा सरीर जो होता है वो ग्रोथ करता है व्रिद्धी करता है तो अगर हम डिफाइन करेंगे कि क्या होता है पोशन तो हम क्या बोले कि जिव धार्यों की वह अनिवार ये जैविक क्रिया जिसमें जिव बाहिवातावरण से भोजन ग्रहन करते हैं उनसे उर्जा प्राप्त करते हैं और व्रिद्धी करते हैं यह पोशन क्या लाता है और जिस पदार्थ को हम भोजन के रूप में ग्रहन करते हैं वो पोशक अर्थार्थ न्यूट्रेंट कहलाता है तो प्रतिक जिव को भोजन की जरुवत होती है उर्जा प्राप्त करने के लिए व्रिद्धी विकास करने के लिए जरुवत होती है तो सब में अलग अलग प्रकार का पोशन पाया जाते हैं कुछ ऐसे होते हैं जो अपने लिए भोजन खुद बनाके अपने लिए स्वैम पोशन प्राप कर लेते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो दूसरों से पोशन प्राप करते हैं तो हम यही देखते हैं कि potions जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं उनके types जो होते हैं वो two types के होते हैं जो first है वो आएगा आपका autotropic nutrition and then second पढ़ेंगे हम heterotropic nutrition यो two types के आपके nutrition होते हैं तो हम सबसे पहले समझते हैं सोब potions के बारे में जैसे कि इसके नाम से ही पता चलता autotropic auto means होता है स्व और trophus means होता है भोजन और थात जो अपने भोजन का निर्मान स्वेम करते हैं वो क्या है? स्वपोशी और थात ये क्या है? स्वपोशन, autotropic तो अगर हम इसको define करेंगे तो क्या करेंगे? वह पोशन जिसमें जीव अपने भोजन का निर्मान या संसलेशन संथे से स्वेम करता है स्वपोशन कहलाता है अब हम स्वपोशन को देखें तो जो स्वपोशन होता है वो दो प्रकार के होते हैं अर्थाद एक प्रकास संसलेशी होंगे फोटो ट्रोपिक होंगे और एक रसाइन संसलेशी होंगे प्रकास संसलेशी जैसे की नाम से पता चल रहा है ऐसे जीव जो फोटो सिंथेसिस की क्रिया के द्वारा अपना भोजन बनाते हैं वो फोटो सिंथेटिक होते हैं अर्थाद प्रकास संसलेशी जीव होते हैं इनमें क्या होता है ना पेड़ पॉधे जो होते हैं इनमें क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है, यह सूर्य प्रकास से उर्जा प्राप्त करते हैं, और जड के थुरू जल ग्रहन करते हैं, वातावरन के थुरू कार्बन डियोकसाइड ग्रहन करते हैं, और क्या करते हैं, अपने लिए भोजन बनाते हैं, ग्लूकोस उसका निर्मान करते हैं प्रकाज संसलेशें की क्रिया के दौर है भोजन बनाएं ऐसे जीव कौन होते हैं ऐसे हम पह्डेल हए हरे पेड़ पहुधे प्रकाज संसलेशी होते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी हरे नीले जो सैवाल होते हैं वो प्रकास संसलेशी जीव होते हैं कुछ एकको सी जीव जैसे कि युगलीना वो क्या है प्रकास संसलेशी जीव है फोटो संथर्टिक होता है तो यह क्या हुए प्रकास संसलिशी हुए दूसरा क्या है रसायन संसलिशी वे जीव जो अपने भोजन के रूप में क्यामिकल रिएक्शन के थूरू भोजन प्राप्त करते हैं रसायन को का अभिक्रिया होता है उसके फर्स और उबि भोजन oynप्राट करते हैं यह कहलागा क्यूंकिद्द सबाद क्या निकल सब करते हैं इनके अंदर chlorophyll absent होता है इसलिए ये photosynthesis नहीं कर सकते तो हम ये किस में देखा हमने swap portion में देखा swap portion के अंतरकत प्रकास अंसलेशी और रसायन संसलेशी and second type देखेंगे heterotropic nutrition हेट्रो ट्रोपिक nutrition जैसे कि नाम से पता चल रहा है हेट्रो मिन्स होता है विभिन और ट्रोफस मिन्स होता है भोजन अर्थात वे जिव जो विभिन अन्य जिवों से भोजन प्रात्त करते हैं वो मिदो होते हैं विसम पोशी, तो विसम पोशन ऐसा पोशन है, जिसमें जू अपने भोजन का निर्वान स्वयम नहीं करते, अपने पोशन के लिए दूसरे जीव पर निर्भर रहते हैं, विसम पोशन जो होता है, उसके टाइप्स देखेंगे हम, विसम पोशी जो होते हैं, वो पाच प्रक के होते हैं एक तो होता है प्राणी संभोजी पोशन अर्थात होल जोईक नुट्रीशन सेकंड होता है पर जीवी अर्थात पैरसिटिक नुट्रीशन थर्ड होता है सिंब्योटिक नुट्रीशन अर्थात सह जीवी और फोर्थ होता है मृतोब जीवी अर्थात सैप्रोफ्य नूट्रीशन और फिफ्थ कीट भग्ची अर्था इंसेक्टिवोर्स ये पाच प्रकार के हेट्रोट्रॉपिक नूट्रीशन होते हैं तो हम सबसे पहले देखते हैं हॉलो जो एक नूट्रीशन के बारे में हॉलो का अर्थ होता है पून जो प्राणी संभोजी पोश्चन हो थोस्रूप में ग्रहन निगलते उसके बाद के शरीर के अंदर अंदर रहन पाचन और और सोशन स्वांगी करण ये सब प्रक्रिय होती है शरीर के अंदर तो वो होता है प्राणी संभोजी पोशन तो वह पोशन जिसमें जीव भौझःपदाट को ठोस रूप में ग्रहन करते हैं और सरीर के अंदर उसका पाचन और सोशन श्वांगी करन तता बहिशकरन की प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाता है प्राणी संभोजी पोशन कहलाता है फिर हम कुछ प्रकार देख लेते हैं प्राणी संभोजी पोशन के हम सब जानते हैं जै मासावाहारी होते हैं, कार्णीवोरस, ओम्नीवोरस होते हैं, अर्थाथ सर्वाहारी, तो देखिए, जो साकाहरी होते हैं, जो साकाहरी जी होते हैं, वो क्या करते हैं? वो पोशन के रूप में पेड़ पॉधों के भाग को ग्रहन करते हैं, मतलब भोजन के रूप में पेड़ पॉधों के भाग को ग्रहन करते हैं, साका हारी कहलाते हैं हर्ब्स खाते हो, ठीक है? तो इसके अंतरगत क्या गया देख लेगे, कौन-कौन होते हैं? साकाहरी, गाय हो गया, बक्री हो गया, भेड हो गया, हाथी, घोडा, ये सब साकाहरी जिव है अब हम मासाहरी में देखते हैं, वेजिव जो भोजन के रूप में जन्तों के मास को ग्रहन करते हैं, वो क्या कहलाता है, मासाहरी, कार्मी वोरस कहलाते है इसके अंतरगत बाग, चीता, सेर, हाइड्रा, अमीबा, ये सब किसके अंतरगत आ जाएंगे? मास अहारी के अंतरकत आए जाएंगे फिर सर्वाहारी वेजियू जो भोजन के रूप में हरे पेड़ पौधों के भाग एवल मास दोनों कर गढ़न करते हैं वो क्या होते हैं? सर्वाहारी होते है सर्वाहारी के अंतरकत हम क्या देखेंगे? के मनुष्य हो गया कुट्ता तिल्चट्न यह सर्वाहारी के अंतरगत आते हैं कुछ प्रिडैटर होते हैं अर्था परभक्षी जो दूसरे जीवों को खाते हैं Like Tiger कुछ उच्ण मार्जक होते हैं वो भी दूसरे जिवों को खाते है जैसे जि घिद्ध, ठीक है तो यह प्रानी संभोजी पोशन के अंदर गताते हैं अधा ठोस रूप में ग्रहण करते हैं, फिर तत्पश्चात उनका सरीर के अंतर पाचन होता है, ऐसे जो जीव होते हैं, वो प्राणी समभोजी पोशन के होते हैं वो क्या करते है सरल कार्बनीक पदार्थों को जटिल कार्बनीक पदार्थ में बदलते हैं जैसे कि हमने देखा फोटो सिंथेसिस जो होता है उसमें कार्बन डियोकसाइड और जो वाटर होता है वो आपस में क्रिया करके क्या बनाते हैं ग्लूकोस बनाते हैं तो अंतुम सरे लणू से जटे लणू बने तो ये होते हैं क्या सुआ पोशी और जो विसम पोशी होते हैं वो जटे लणू को जो complex molecule होते हैं उसको simple molecule में convert करते हैं तो ये first type था प्राणी सम्भोजी पोशन, second type आएगा परजीवी, parasitic nutrition अर्थाद, परजीवी पोशन वह पोशन है जिसमें जीव, दूसरे जीव के सरीर के अंदर या बाहर रहकर उनसे पोशन प्राप्त करते हैं parasitic कहलाते हैं और ये जो method है वो क्या कहलाता है? परजीवी पोशन कहलाता है ठीक है? ये दो ब्रकार के होते हैं, एक बाहि परजीवी और एक अंता परजीवी external parasitic nutrition, sorry, external parasites होते हैं और internal parasite होते हैं जैसे कि नाम से पता चल रहा है, ऐसे parasite जो जीव के, सरीर के बाहर रहके पोशन प्राप्त करते हैं पर जीवी के अलाते है जिस से पोशन प्राप्त करेंगे, जिस जीव के से पोशन प्राप्त करेंगे, वो post आप कहलाता है host कहलाता है ठीक बाहि परजीवी, जो सरीर के बाहर रहके पोशन प्राप्त कर रहा है जैसे कि जू हो गया, खटमल हो गया, ये सब जोक हो गया यह सब क्या होते हैं सरीर के बाहर रहते हैं और अपना भोजन प्राप्त करते हैं वैसी अमर्बेल जो कस्कूटा जो प्लांट होता है उसमें क्या होता है जो दूसरे जो प्लांट होते हैं उसमें ये फैले होगे होते हैं दूसरे जो पौधे होते हैं, उसके जो तने होते हैं, उसमें ये फैलेवे होते हैं, इसके प्रचुष्टांग होते हैं, हिस्टोरियन होते हैं, जिसके थूरू ये इस पौधे से भोजन प्राप्त कर रहे होते हैं, ये होता है अमर बिल, ग्र tane नेक्स देखेंगे रेफ्लीशया यह विस्तो बड़ पुश है यह जो हते हैं यह टोना स्वार्वब दिखता है और उसके root stem कुछ नहीं दिखाई देते ये red brown color something का होता है reflexia जो होता है वो दूसरे जो जिव होते हैं उनके root से ये क्या करते है nutrition प्राप्ट करते हैं तो ये reflexia, amarbell जो ACF का exam है उसमें questions ऐसे ही आते हैं लास्ट टाइम पर question आया था कि psychos क्या है पर जीवी है मृतोब जीवी है इसा जीवी है तो वह एक प्रकार का पर जीवी है इसी प्रकार के questions आते हैं तो हमको example बहुत अच्छे से याद रखना है अन्तः पर जीवी ऐसे जीव जो दूसरे जीव जो host होते हैं उसके सरीर के अंदर रहके उनसे portion प्राप करते हैं वो अन्तः पर जीवी के हलाते हैं हम example देख लेते हैं plasmodium जो plasmodium जो होता है जिसके through क्या होता malaria होता है प्लाज्मोडियम जो प्रोटो जो होता है उसको क्या करता है यूमन में इंजेक्ट करता है और इससे malaria होता है तो यह क्या है यह एक टैक का parasite है जो जिसका पहला host कौन है माना हो है दूसरा host मत्छड होता है ठीक plasmodium उसका example है tap warm जो होता है ना कुछ ब्राउन कलर के होता है जो tap warm जो होते है वह हां यह जो होता है यह सूर में पाया जाता है और अगर मनुष्य अधपक्का सूर खाले तो tap warm उसके अंदर चला जाता है तो वह parasite ही है वह depend कर रहा है दूसरे पर वैसे यह सब किसके अंतरगर आएंगे इंटरनल परासाइट के अंतरगर आएंगे जो परासाइट होता है इसमें एक को नुकसान होता है और दूसरे को लाब होता है ठीक है और नेक्स्ट हम देखते हैं सहजीवी पोशन सहजीवी पोशन जैसे कि इसमें भी नाम से ही पता चल रहा है जब दो जीव साथ में जीवन रापन करते हैं तो इसला का पोशन क्या कहलाता है सहाजीवी पोशन कहलाता है इसके एक्जामपल लाइकें राइजोबियम इस्चीरिया को लाई तो हम थोड़ा एक्जामपल को समझते हैं सहाजीवी था दो जियो साथ में रह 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 और साथ में भोजन प्राप कर रह रह एक दूसरे से तो जो सहाजीवी हम अगर सबसे पहले राइजोबियम को समझें यह जो राइजोबियम इक बैक्टिगरिया है जो लैग्यूमिनस प्लांट होते हैं लाइक मटर और चना इन सब में पाए जाते हैं यह सब लैग्यूमिनस होते हैं अब यह मालो यह मटर का पौधा है इसकी जड़ों में पाया जाता है क्या rhizobium नामा bacteria अब यह rhizobium bacteria क्या करता है जो environment में जो nitrogen होता है उसको क्या करता है ग्रहन करता है और उसका fixation करता है स्थरी करन करता है ठीक और यह rhizobium इस पौधे को क्या देगा nitrogen देगा यह पौधा इसको क्या देगा भोजन देगा ठाथ पोशनल देगा तो यह एक दूसरे पर निर्भर है rhizobium इस पौधे पर भोजन के लिए निर्भर है तो भोजन इस राइजोबियम पर nitrogen के लिए निर्भर है वैसी लाइकेन जो होता है लाइकेन जो होता है वो कुछ जैसे ये पेड़ है उसके ये शाखाई होती है उसमें कुछ इस तरीके से ऐसे ग्रीन ग्रीन कलर का ऐसा दिखाई देता है लाइकेन जो होता है लाइकेन जो होता है न वो अल्गी और फंजाई दोनों से मिलकर बना होता है और थात कवा कर थात फंगस होता है और सेवाल का मतलब होता है अल्गी जो green color की दिखाई देते हैं साधारान सब्दों में काई बोलते हैंлगी सेवाल ऑजो जूते या जो ब्रेड होते हुसमें clear लगता है वह फंगस तो इन दोनों का मिशचरों क्या होता है lichen होता है lichen जो होता है यह दोनों होते Commons अब यह quiet जो सैवाल ह्युआ होता है इसमें क्लोरोफील प्रेजन होता है फोटोसेंथेश nelle क्रिया करता है और यह भोजन देका oh जो कवग ँवह होता है यह क्या करता है मतर्में जो होता वो असको नमिप्रादान करता है इस तरीके से एक दूसरे पर निरभर होते next example is skiriakolai के बारे में देखते हैं, जो skiriakolai होता है वो हम जानते हैं कि जो मनुश्य होता है उसमें जो large intestine होते है, उसमें mainland टंक नेज सफ जो कोलावण होता है उसमें present होता है skiriakolai सब्सकता है ? अब कही सफ कही सत पारहर है उसको मिल गया nutrition उसको मिलता है वो विटामीन के का nutrition करता है मतलब सौरी synthesis करता है जो मनुष्य के लिए help करता है तो यह क्या हो गया सहजीवी जुसके example हमको याद करने है लाइकेन राइजोबियों इस्चीरियों करते हैं यह symbiotic nutrition करते हैं नेक्स आते हैं मृतोब जीवी नाम से पता चल रहा है जो क्या खरते हैं सड़े गले मृत्य पदार्थों को खाते हैं वो क्या है मृतोब जीवी अर्थात्व पोशन जिसमें जिव सड़े गले भोज्य एपनों पॉशन प्राप्त करते हैं मृतोब जीवी कहला ते हैं और इस प्रकार का जो पोशन है मृतोब जीवी पोशन कहलाता है इसमें क्या होता है यह special type का enzyme secret करते हैं जिससे degrade हो जाते है वो विगडण हो जाता है वो भोजन का यह वहता है मृतोब जीवी अब उसके के एकजामपल में हम देख लेते हैं। Cock्त इस का कि सप्रयोफितिक निटृशिन इसके अंतर हमको राइजापिर है। चुकुर्मुट्त्ता ज़ो होता है कूछиваем ज़ो होता है। कूछ इस टाइप का यह होता राइजोबन यह किया यह सप्रोफित। मृतय जी ओना। कीट भख्ची पोशन जो इनस्यक्टिव ओरस होते हैं इनके भी नाम से बता चल रहा है यह क्या खाते होंगे कीट खाते होंगे क्यों खाते हैं ऐसे जो पौध होते हैं वो दलदली स्थानों में पाया जाते हैं और वहां पर प्रकाश संस्लेशन की क्रिया के दौरा भोजन तो बना लेते हैं वो लेकिन जो नाइट्रोजन की कमी को वो पूर्थी नहीं कर पाते तब वो क्या करते हैं कीटों का बख्षण करके नाइट्रोजन प्राप करते हैं हम घटपढ़नी से ही समझते है यह जो निफैंथस न इसको बोलता है घटपढ़नी को बोलता है यह कुछ कलस पादब जैसे से बोलेंगे कुछ इस तरीके का स्ट्रॉक्चर होता है और इसके उपर ऐसे पती जैसे संरचना होती है कुछ ऐसे इसलिसें फीचर ब्लांट जे होता जैसे हैं कोई इस इसहां को इसाकता lucky आपने तकन को आड़िए जिससे क्या होता है अंदर चला जाता है फिर स्को और जाता है ! इसको किया मिल जाता है ! क्छा नाइ्ट्रोजन मिल जाता है ! तो, ये क्या होए ? घर पढ़नी जो फीचर प्लांस नेफेन्तरश बोलते है जिसको ये इसको एसनी भिट लीं से बढ़न में में इसमें कुछा बदात। क्रीट करते हूं आप गुषे क्रीट तो जो चम्कीले होते हैं अब ऌलते जो इंशेत हो जो एक जैसे इंसेक बेटता है वह साथ कर देता है और भी ग्रेट पैल तो यह सब गड़ पले baru इस मेरें तो यह सारे क्या है इंसेक्टिव और उसके एक्जाम्पल है तो हमने क्या देखा पोशन में पोशन की परिभासा देखी पोशन के दो प्रकार होते हैं स्वा पोशन और विशम पोशन विशम पोशन में हमने देखा कि यह पाच प्रकार प्राणी संभोजी पोशन परजीवी सह जीवी, मृतोब जीवी और कीट भक्षी पोशन देखा हम देखेंगे एक कोशी की जीवों में पाचन और बहु कोशी की जीवों में पाचन तो सबसे पहले थोड़ा से समझ लेते हैं कि एक कोशी जीव और बहु कोशी जीव क्या होता है जो कोशिका होती है ऐसे जीव जो तूर्प केवल और केवल एक कोशीका उसे मिलकर बने होंगे जैसे कि Amoeba, Paramyatrim, यह क्या होता है एक कोशी की और ठाथ Unicellular organism होता है और बहु कोशी की, Multicellular ऐसे जीऊ जो बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर बना होता है वो क्या है? है बहुकोशी की जिवर अर्था मर्टि ऑर्गेनिसम जितने भी हरे-पेड़-पॉध में ये सब अमीबा जो होता है ना वो कष्पीओं नूट्रिशन करता है अभी अमें इसका घ्जामपल भी देखा थोश दूसर्जोप में ग्रहण करने के बाद अुसका सरीर में पाचन और शोशन्वांगी करन् भई सक्रियाम होता है अंत्ध कुशी के अंदर एक तो तो सैल के अंदर उसके आंदर पाचन भी वहीं होगा सर्चन भी होगा शवशन भी होगा अन्थो के सब्सक्राइब आपको यद कंड़न वह दो यह होथ है घृशन को किस तरीकिर को गोड्र davon दिखाए देता है एर्रेगोलर saben को होता है लैक्टीरिया यो कोई यालगी वो क्या करता है वो ऐसे विष्म क ren 220 एदिया अथिया घैए में बन्लेट कर लेता है उसके अहले में जूते हैं जिससे वो कवर करता student बढ़ाता, आपके चले जाते हैं, वो आपके चले जाते हैं, सेल के कार्नर पर, और एक टाइम के पाद, उनका सेल से बाहर कर दिया जाता है, जिसको बोलते है, एक्जोसाइटोसिस, ठीक है, यह क्या हो गया? किसके दोर अग्रहन की यह है, कूटपाद के दोर पकड़ते हैं किस वीधी के दरसरी से बाहर करेंगे एक्जुसाइटोसिस यह जो याद करना दो बहुकोशी की जिव अब सिलेवस में हैं बहुकोशी जिव टिड़ा में पाचन तिड़ा था तो ग्रास वह पर जो होता है वह है टिड़ा अब टिड़े के पाचन तंतर के बारे हम देख ले इसका एрах इसके बाद जो ट्ब्लाक स्ट्रक्चर ग्रसनी उसके नीची जुक नीचे रास मकेटे लेि और थाउसे नीचे र्न्च लेगिरह, ँसके नीचे लीट गिजाड जो पोशन दिख्यर रहा है, यह है हेविविझ घ्पाडिथी का मिडिल पोशन के यntर पूस्यली नाज इंटस्टाइंड का जो लास पोर्षन होता है वह होता है ड्यक्टम मलास है जो कि मनुष्य में भी इसी तरीके का होता है यह पूरो ट्यूब होता है यह उसका उच्छी यंग है जिसको बोलते हैं माल पीजिन नन लिकाए जाह हम उच्छ सर्जाल कढ़ेंगे तो हम पर होता है साकारी होता है एक तो साकारी होता है एक तो बाहे कोशिकी पाचन करता है मतलब कोशिका के बाहर होगा इसका पाचन प्राणी संभोजी कोशन करता ही है अब सबसे पहले उसने पत्ती को खाया खाने के बाल सलाइवा सिक्रीट होता है तो उससे वह मिक्स होता है फि cash time के लिए crop में रूखता है फिर गीजाड में आता है गीजाड क्या करता है भोजन को पीसने के बाद यहां पर HP危險 От turn sure Prderncal diets我不 पामशची में ही देखता है कि जो चोटी हाथ होता है by उसका ऊशोचन करता है तो बिल्कुल उसी तरीके से वो large intestine को चला जाता है और rectum के थुरू उसको बाहर कर दिया जाता है इसका उत्सर्जियन कौन है? मालपीजियन न लिकाएं इसमें पाचन का मुख्यकारिक किस के दोरा होता है? हेपैटिक सिका के दोरा, गिजाइट के दोरा होता है और शोशन कहां होता है? चोटे आत में होता है यही हमको याद रखना है बहु कोशी जीव टिडडे में तो हमने देखा किसमें एक कोशी की जीव में पाचन और बहु कोशी की जीव में पाचन थैंक यू